नया मूव निफ्टी बैंक में अब तभी आएगा जब हम 533 के क्लस्टर के ऊपर सस्टेन कर जाएंगे। आशीष।
बहुत बढ़िया, ये है निफ्टी, निफ्टी बैंक का अप्रोच। और निफ्टी बैंक से याद आया, आज सबकी, आज दो चीजों पे रिटेल की खास तौर पे नजर है। पहला तो वो जो कल शाम को कोटक महिंद्रा बैंक पे गाज गिरी, शायद किसी लार्ज एंटिटी पर अब तक का आरबीआई का सबसे टफेस्ट डिसिप्लिनरी एक्शन कल हुआ है। आरबीआई ने कोटक के खिलाफ जो एक्शन लिया है उसमें ये जो कंपनी नए ग्राहक की ऑनबोर्डिंग करती थी, जोड़ती थी मोबाइल से ऑनलाइन बैंकिंग से, यानी कि ऑनलाइन और डिजिटल चैनल्स के थ्रू उस ऑनबोर्डिंग पर रोक लगा दी है। Plus fresh issuance of credit cards पे भी रोक है। ये कह रहे हैं यानी कि रेगुलेटर की सीरियस डेफिशिएंसीज और नॉन कंप्लायंस ऑब्जर्व करी गई थी इसके आईटी सिस्टम्स में और रिपीट फेलियर्स हुए थे उसे एड्रेस करने के लिए। 2022-2023 में सेंट्रल बैंक के आईटी एग्जामिनेशन में ये सिग्निफिकेंट कंसर्न्स थ्रो अप करे थे, पर इन्होंने रेक्टिफाई नहीं करा। और ये एक्शन सिग्निफिकेंट इसीलिए है क्योंकि आज की डेट में डिजिटल चैनल सबसे प्राइमरी मीन्स हैं और कोटक के लिए तो सबसे ज्यादा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, कोटक के लिए इसका मैग्नीट्यूड बहुत तगड़ा है। पर्सनल लोन्स जो नए हैं 95% ऑनलाइन, नए credit cards 99% ऑनलाइन, नए business loans 79% digitally. In fact नए इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स 90% बुक करे गए थे थ्रू डिजिटल और डू इट योरसेल्फ चैनल्स। तो इसके लिए इसका मैग्नीट्यूड तगड़ा है। वैसे उदय कोटक सर पहले कुछ दिन पहले बोले थे टर्बुलेंस के लिए तैयार रही है, हमें लगा ग्लोबल टर्बुलेंस की बात कर रहे हैं, पता नहीं।
क्या मार्केट में अपनी बात कर रहे थे तो मतलब एट, एट वन वन पे इम्पैक्ट आएगा बेसिकली।
पर कोटक महिंद्रा 811 जो उनकी ऑनबोर्डिंग थी उस पर इंपैक्ट आएगा। अ, kotak महिंद्रा बैंक का स्टेटमेंट आया उसके बाद कि हम मेजर्स ले रहे हैं नई टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट करने के, अपने आईटी सिस्टम्स को स्ट्रेंथन करने के और स्विफ्टली रिजॉल्व करने के जो आउटस्टैंडिंग इश्यूज हैं उसके। हाँ, आप सब कंसर्न होंगे तो ये बता दूं, जो जो करंट ग्राहक हैं उनकी सर्विसेज इंपैक्ट नहीं होंगी, पर दिक्कत में आया है काफी। तो कोटक महिंद्रा बैंक तो आज का सबसे प्रोमिनेंट स्टॉक हो गया है जो सबके नजर पे रहेगा। दूसरा, मैंने कहा था रिटेल की दो जगह नजर है, दूसरी सबकी नजर वोडाफोन आइडिया पे है। कल मेरे पास माल आया, मैं छोड़ूं उससे पहले 9% कल गिर गया। <laughs> आज देखते हैं कैसा रहेगा। एफपीओ के जारी शेयर्स कल सबके अकाउंट में क्रेडिट हो चुके होंगे, सबको रिटेल को पूरा ही माल मिल गया है। आज वो एफपीओ शेयर्स अब आप ट्रेड कर सकेंगे, लिस्ट होने आएंगे। दू-, फिर उसके बाद तीनों निफ्टी के नंबर्स, एक्सिस बैंक, यार मुझे तो बढ़िया लगे, जो बाजार एक्सपेक्ट कर रहा था एनआईआई का आंकड़ा, जो एक्सपेक्ट कर रहा था, नहीं एक्सिस बैंक बोलो तो आप एलटीआई माइंडट्री दिखा रहे हो यार। Axis bank NII PAT expectation से बेहतर। एनआईएम्स, भाई स्ट्रीट मान रहा था एनआईएम्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, उल्टा एनआईएम्स पाँच बेसिस पॉइंट एक्सपैंड हो गए 4.01 वाले 4.06 परसेंट पे। Asset quality, gross NPA, net NPA Q on Q improve हो गए, तो नंबर्स तो अच्छे हैं। हाँ, एक डाइल्यूशन का कंसर्न बना हुआ था क्योंकि उन्होंने कहा था फंड रेजिंग करना चाहते हैं, पैंतीस हजार करोड़ रुपए डेट के थ्रू और बीस हजार करोड़ रुपए इक्विटी इश्यूएंस के थ्रू फंड रेजिंग की तैयारी, पर नंबर्स जहाँ तक हैं अच्छे हैं। एचयूएल, हिंदुस्तान यूनिलीवर, एक तो एक्सपेक्टेशंस थकी थी, नंबर्स थके आए, बिल्कुल एक्सपेक्टेशंस पे जस के तस वैसे के वैसे। आय सॉरी आय पॉइंट टू परसेंट गिरी, यानी कि फ्लैट थी। एबिटा एक परसेंट गिरा, मार्जिन बीस बेसिस पॉइंट्स गिरे, मुनाफा पौने छह परसेंट गिरा, पर कमजोर एक्सपेक्टेशंस थी और एग्जैक्टली एक्सपेक्टेशन पे खरे उतरे। एलटीआई माइंडट्री तीसरा निफ्टी का नंबर मुझे ठंडा लगा और स्लाइड मिस भी है जो स्ट्रीट एक्सपेक्ट कर रहा था। आय डेढ़ परसेंट के करीब गिरी, इबिट उसके सामने पौने साढ़े पांच परसेंट गिरा, मार्जिन सत्तर बेसिस पॉइंट्स गिरे। गिरने की एक्सपेक्टेशंस थी, गिरने की, लेकिन पच्चीस तीस बेसिस पॉइंट गिरने की बात थी, सत्तर गिर गए और मुनाफा छह परसेंट क्यू ऑन क्यू बोल रहा हूं गिर गया। इसके बाद आइए बाकी नंबर्स। डालमिया भारत ऑपरेशनली कमजोर, आय तो दस परसेंट बढ़ी पर एबिटा आठ परसेंट गिरा, मार्जिन दो सौ नब्बे बेसिस पॉइंट्स गिरे। सिंजीन इंटरनेशनल आय आठ परसेंट गिरी पर उसके सामने मार्जिन्स तीन सौ बेसिस पॉइंट्स बढ़े। देखना होगा अब ये स्टॉक कैसे रिएक्ट करेगा। इंडियन होटल्स, ये अच्छा, अब अब काय का सीजन नॉन सीजन, जब भी जाओ होटल बुक करने महँगा ही मिलता है, तो ठीक है नंबर अच्छे ही रहने। तो मोमेंटम कंटिन्यू हो रहा है, आय सत्रह परसेंट, इबीटा तेईस परसेंट का जंप, मार्जिन और एक सौ साठ बेसिस पॉइंट्स बढ़ गए। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक एनआईआई दस परसेंट बढ़ा लेकिन मुनाफा तेरह परसेंट गिरा, बाकी के इंटरनल थोड़े से कमजोर से हैं, खैर इस मिले जुले नंबर्स का ही है। ओरेकल फाइनेंशियल्स डिसअपॉइंट कर रहा है और ये स्टॉक भी करेक्ट हो रहा है। आय इसकी तिमाही दर तिमाही देखते हैं अपन, है ना, आईटी दस परसेंट आय गिरी, मार्जिन तीन सौ दस बेसिस पॉइंट्स गिरे, प्रॉफिट सत्ताईस परसेंट गिरा, पर इसके डिविडेंड वॉचर्स बहुत हैं तो उनके लिए दो सौ चालीस रुपए का डिविडेंड डोल आउट। मैक्रोटेक लोधा आय साल दर साल चौबीस परसेंट, एडजस्टेड डिबिटा सैंतीस परसेंट का जंप, मार्जिन तीन सौ चालीस बेसिस पॉइंट का उछाल। इन्होंने क्यूआईपी इश्यूएंस करा था। अपडेट आया net debt to equity point three four time से रिड्यूस होके पॉइंट वन सेवन टाइम्स हो गई। अपडेट तो अच्छे हैं। पांच पैसा खराब है, फाइव पैसा कैपिटल।
क्यू ऑन क्यू आय साढ़े बारह परसेंट बढ़ी, पर इबीटा 59% गिर गया। मार्जिन 22% वाले 9% पे, retail market share lose out कर रहे हैं, तो ये कमजोर काम है ना। इसीलिए टीसीएस की कल बाजार बंद होती अपडेट आया, अमेजॉन वेब सर्विसेज के साथ एक बढ़िया स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप कर रहे हैं, वो बेसिकली एआई के, जनरेटिव एआई के फील्ड पे। इनफैक्ट ये पार्टनरशिप इतनी बड़ी है कि पच्चीस हजार टीसीएस के एम्प्लॉइज को ट्रेन भी करेंगे वो लोग।
पच्चीस हजार लोगों की ट्रेनिंग,
पच्चीस हजार, पर उनके तो छह लाख तो एम्प्लॉइज है।
मात्र पच्चीस कर रही है।
अब, अब कंटेक्स्ट, कंटेक्स्ट गोला भी
गोला देख लिया।
डिलीवरी में कल एक लास्ट ट्रेड हुआ था। कनाडा पेंशन फंड ने यूनिट दो करोड़ चार लाख शेयर्स बेचे, खरीदार लेकिन है सारे के सारे smaller cap world fund, American fund insurance, Fidelity, HSBC सबने खरीद लिया, बाहर तगड़े। आरवीएनएल एक प्रोजेक्ट के लिए L one lowest bidder declare हुआ है 239 करोड़ रुपीस के। फिर उसके बाद एक काम करें, बहुत सारे हैं तो अपन सीधा साधा में भी डिस्कस कर लेंगे, उसके बाद साढ़े आठ बजे भी बहुत कुछ डिस्कस कर लेंगे। तो अपने काम के सुबह सुबह सारे हो गए। मैं एक ब्रेक ले लेता हूं, ब्रेक के उस पार जब लौट के आएंगे, इस बीच कोटक की रिपोर्ट्स आनी शुरू हो गई हैं। कोटक महिंद्रा बैंक पे ब्रोकरेज रिपोर्ट्स क्या कह रहे हैं वो बताऊंगा आपको, इवेंट्स कैलेंडर बताऊंगा और कमोडिटी की स्ट्रैटेजीज। काफी एक्शन ब्रेक के उस पार।